Jammu रीजन की बात की जाए तो लगातार पिछले काफ़ी दिनों से और काफ़ी समय से जो है लगातार आतंकी गतिविधियां जो है वो बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, मगर उसी बीच हमारे सुरक्षा बल उसका मुंह तोड़ जवाब भी देते हुए नजर आ रहे हैं। कल देर शाम जो है कठुआ के इलाके की मचेड़ी इलाके की बात करते हैं तो वहाँ पर घात लगाकर जो है सुरक्षा बल के वाहन पर हमला किया जाता है। उसी पर बातचीत करने के लिए Jammu Kashmir पुलिस के महानिदेशक, पूर्व महानिदेशक जो हैं एसपी वैद इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सर, सबसे पहले तो गुलिस्तान को समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार।
सर, किस तरह से देख रहे हैं लगभग राजौरी पुंछ के बाद अब कठुआ और हीरानगर और अब बिलावर का वो इलाका जहां पर पीसफुल था?
आप जानते हैं मैं खुद कठुआ का रहने वाला हूँ और कठुआ बिलावर का इलाका इतना पीसफुल इलाका है और ऐसी घटना होना एक बहुत दुखद है और ये लोगों में एक दहशत का माहौल पैदा करेगा। और मैं समझता हूँ जल्दी से जल्दी इन टेररिस्टों को लोकेट करना चाहिए और इनको जितना जल्दी हो सकता है उस इन उनको एलिमिनेट करना चाहिए और इस एरिया को साफ़ किया जाए टेररिज्म से। ये बहुत ज़रूरी है। पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस को इस पे जल्द से जल्द कार्रवाई करनी चाहिए। और देखिए, जहाँ तक मेरी इंफॉर्मेशन है, को लगभग तीन चार हफ्ते पुरानी बात है, जब कठु जब पिछली बार कठुआ हीरानगर में एनकाउंटर हुआ था बॉर्डर विलेज में और दो टेररिस्ट मारे गए थे। उससे कुछ दिन पहले एक ग्रुप वहाँ से इन्फिल्ट्रेट किया था, मोस्ट प्रोबेबली आईबी सेक्टर से ही किया है, और वो आ, अगर आपको याद होगा उधमपुर की तरफ पहाड़ियों की तरफ गया था, जहाँ बसंतगढ़ के इलाके में एक वीडीसी से उसकी मुठभेड़ हुई थी और एक बीडीसी वाला मार्टिर हो गया था। वही ग्रुप ऊपर की तरफ भद्रवाह और डोडा की तरफ गया और उसमें से उस उन वो दो गुटों में बटा। एक रिपोर्टडली एक ग्रुप जो है वो गंडोह की तरफ गया था जिसने पुलिस पर अटैक किया था, उसमें दो पुलिस वाले जख्मी हुए थे। वो ग्रुप पीछे डोडा में एक एनकाउंटर में तीनों फॉरेन टेररिस्ट थे, तीनों न्यूट्रलाइज कर दिए गए थे। दूसरा ग्रुप जो आ, इस तरफ भद्रवाह से आ, बिलावर और मशेडी इस इलाके की तरफ गया था, जिसने आर्मी पिकट चेक पोस्ट पर अटैक किया था और वो आर्मी वाले दो जख्मी हुए, दो तीन जख्मी हुए थे और एक पुलिस वाला जख्मी हुआ था। मोस्ट प्रोबेबली लगता है ये वही ग्रुप है जो जिसने मशेडी में ये आ, हादसा किया है। और ये भी मोस्ट प्रोबेबली सारे फॉरेनर ही लगते हैं, लेकिन चिंता की विषय ये है कि वहाँ कोई तो लोकल सपोर्ट इनको मिली है, वरना इन अगर ये पाकिस्तानी हैं, इनको कैसे इस इलाके की ये खबर है, यहाँ यहाँ फ़ौज की मूवमेंट होती है, तो कोई आ, मदद कर रहा है अपर ग्राउंड नेटवर्क जो भी है, उनके ख़िलाफ़ जल्दी से जल्दी पुलिस को उनको आइडेंटिफाई करना चाहिए, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। और हालांकि मेरी नॉलेज के मुताबिक Jammu रीजन में लोकल टेररिस्ट कोई नहीं है जो इस वक्त ऑपरेट कर रहा है। जो आप रजौरी पुंछ में देख रहे हैं वो भी फॉरेनर हैं, जो आपने डोडा में देखे तीनों मारे वो भी फॉरेनर थे, और हीरानगर में जो दो मारे गए वो भी फॉरेनर थे, और मोस्ट प्रोबेबली ये ग्रुप भी फॉरेनर का ही है। तो इसके लिए इंटेलिजेंस, ग्राउंड इंटेलिजेंस की ज़रूरत है, लोगों का साथ लेना चाहिए। लोग बाय एंड लार्ज बहुत पॉजिटिव, बहुत नेशनलिस्ट लोग हैं, और इस इलाके के तो मैं खुद जानता हूँ बहुत सिक्योरिटी फोर्सेस का साथ देने वाले हैं। तो जल्दी से जल्दी इनको आइडेंटिफाई करके न्यूट्रलाइज करना चाहिए, लेकिन ऐसी घटना और नहीं होनी चाहिए।
सर, जिस तरह से आपने कहा कि आप भी उसी इलाके के रहने वाले हैं और जो ऊपर का टेरेन इलाका है जहां पर हमने देखा है कि कठिन इलाके हैं, जहां पर हमने अभी भी देखा जहां पर वो कॉन्वॉय का मूवमेंट था, तो वो टेरेन जो था वो पक्की रोड नहीं थी, ब्लैक टॉपिंग नहीं थी, कच्चा रोड था। तो क्या लगता है कि जिस तरह की ये मूवमेंट्स रह रही हैं, ये कहीं ना कहीं एम्बुश लगाकर जो अभी हमले हो रहे हैं, क्या रणनीति, नई रणनीति, क्या कोई पाकिस्तान ने स्ट्रेटजी ऑपरेट की है?
जी, ऐसा है, जो पहले मैं आपका रोड वाली बात कहूँगा, ये सही बात है। इस तरह के जो कच्चे रोड होते हैं वो एम्बुश के लिए प्रोन होते हैं, आईईडी का ख़तरा रहता है, और ऐसा पहाड़ी इलाका ऊपर पहाड़ से बैठ के टेररिस्ट एम्बुश कर सकते हैं, अटैक कर सकते हैं, और वही हुआ है। यहाँ तक आपका पाकिस्तान की नई रणनीति का सवाल है, यस, मुझे लगता है पिछले डेढ़ दो साल से रन पाकिस्तान ने रणनीति में बदलाव लाया है। उन्होंने देखा कि Kashmir में किस तरह से प्रेशर उन पर बना था, और जिसकी वजह से सभी पैरामीटर्स के हिसाब से अगर आप देखें Kashmir में टेररिज्म कम हुआ है हर पैरामीटर के हिसाब से। तो उन्होंने देखा कि इस प्रेशर को ईज़ कैसे किया जाए और फोर्सेस का स्प्रेड कैसे किया जाए। जो प्रेशर आ, जो प्रेशर Kashmir वैली में है या चाइना बॉर्डर पे है Ladakh में, उसको ईज़ करने के लिए और फोर्सेस का स्प्रेड करने के लिए Jammu रीजन को टारगेट कर रहे हैं। और यहाँ कम्युनल सिचुएशन को भी ये उकसाना चाहते हैं। तभी इन्होंने पिछली बार यात्रियों पर अटैक किया कि हिंदू मुस्लिम फसाद हो, तो ये इस इरादे से ये कर रहे हैं और इसको हमें काउंटर करना है।
देखिए, एक तरफ अमरनाथ यात्रा भी चल रही है सर, क्या लगता है कि पाकिस्तान की हमेशा से रणनीति रही है कि यात्रा से पहले इस तरह की परिस्थितियों को जो है एक धूमिल किया जाए, लोगों के अंदर मन में भय डाला जाए कि यात्रा ना कर पाएँ, तो ये क्या हम मान के चलें कि उसी पड़ाव पर हैं पाकिस्तान की स्ट्रेटजी?
जी बिल्कुल, पाक ये मैं पिछले तीस सालों से देख रहा हूँ, नाइन्टीज़ में भी करते थे, यात्रा पर अटैक कई बार इन्होंने किया। मैं जब डीजीपी था 2017 में भी अटैक हुआ। तो ये इस तरह के हादसे पाकिस्तान इसलिए करता रहता है ताकि डिस्करेज किया जाए, लोगों में खौफ डाला जाए, डर का माहौल पैदा किया जाए। लेकिन पाकिस्तान इन चीज़ों में कामयाब नहीं होगा। आपने देखा यात्रा में, अमरनाथ यात्रा में कितना उत्साह है और लोग डरने मरने से नहीं डरते हैं। यात्री जो आते हैं वो तो श्रद्धा से आते हैं, वो इस चीज़ से नहीं डरते कि उन, उनको कोई नुकसान हो जाएगा। लेकिन पाकिस्तान डेफिनेटली यात्रा की वजह से और आगे इलेक्शन आने वाली है असेंबली की, उन चीज़ों को अपने प्लान में रखकर ये सारी Jammu रीजन को टारगेट करना।
क्या आपको लगता है कि जहां पर आ, कुछ नेता पाकिस्तान की बात करते थे, आज वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान को समझना चाहिए, आज वो भुखमरी की कगार पर हैं, पाकिस्तान इस तरह के हथकंडे ना अपनाए?
देखिए, पॉलिटिशियन अपने स्टेटमेंट बदलते रहते हैं और Kashmir में कोई, Jammu में कोई, दिल्ली में कोई, लेकिन मैं वेलकम करता हूँ ऐसा स्टेटमेंट अगर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने दिया है, पाकिस्तान को आ, आ, कड़े हाथों लिया है, मैं समझता हूँ ये अच्छा है, इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। आ, बाकी आ, हम जो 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 देश के साथ खड़ा होगा, फोर्सेस के साथ खड़ा होगा, देश की सुरक्षा के साथ खड़ा होगा, हम उस उन स्टेटमेंट्स का, चाहे वो किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, हम उसका वेलकम करते
एक आखिरी सवाल, क्या लगता है कि हर रीजन की बात करते हैं जहां पर राजौरी, पुंछ, रियासी और अब हीरानगर और इसके बाद बिलावर का इलाका, कहाँ लूप रह रहे हैं सुरक्षा के हवाले से अगर अगर हम जिक्र करते हैं, क्योंकि इन दिनों पिछले एक से डेढ़ वर्ष में हमने देखा है कि कई सारे जवान हमने खोए हैं, लगभग चालीस के करीब।
हैं। जी, कैजुअलिटी मेरे ख्याल फोर्टी से ऊपर हो गई, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं Jammu रीजन में। लेकिन मैं इसको आ, मेरा तजर्बा ये कहता है कि अगर टेररिस्ट अंदर नहीं आएंगे तो वो कोई इंसिडेंट नहीं कर सकते। ये आ, सच्चाई है कि टेररिस्ट अंदर आए हैं, इसको मानना चाहिए। जो रजौरी पुंछ में ऑपरेट कर रहे हैं, चाहे उनका नंबर बीस पच्चीस है, वो भी फॉरेनर हैं, वो अंदर आए हैं एलओसी से।
और जो कठुआ में अटैक करने वाले थे या डोडा में मारे गए और ये आज कठुआ मशेडी बिलावर में जिन्होंने हादसा किया, ये भी फॉरेन टेररिस्ट हैं और अंदर आए हैं। तो सबसे पहले ये देखना है कि ये अंदर ना आ सकें, आईबी सेक्टर हो चाहे एलओसी हो, उसको किस तरह से और पुख्ता किया जा सकता है। सरकार को उस पर आ, मैं समझता हूँ और कदम लेने की ज़रूरत अगर पड़ती है वो लेने चाहिए, ताकि टेररिस्ट अंदर ही नहीं आ सकें और उनको ये सप्लाई जो थ्रू ड्रोन्स दी जाती है या टनलों के थ्रू उन टेररिस्टों को अंदर भेजा जाता है, इसके इसको रोकने के लिए जो भी कदम ज़रूरी हैं वो लेने चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया गुलिस्तान को समय देने के लिए।
धन्यवाद।
तो आपने देखा कि Jammu Kashmir के पूर्व पुलिस महानिदेशक जो हैं वो बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि जल्द सुरक्षा बलों को एक बड़ी सफलता भी मिलेगी और सुरक्षा बलों को और सचेत होने की ज़रूरत है। वीडियो जर्नलिस्ट अश्विनी सब्रवाल के साथ Gulistan News से अनिल शर्मा की रिपोर्ट।